नमस्कार, स्वागत है आपका Dhobi Ghaat पर। मैं हूं Ashok Wankhade, फिलहाल खबर के पीछे की खबर। खबर यह है, Maharashtra के अकोला और अमरावती जिले में केंद्र सरकार द्वारा भंडारित हजारों टन अनाज सड़ गया। लोकसभा में एक प्रश्न का उत्तर देते हुए खाद्य आपूर्ति मंत्री रामविलास पासवान ने यह बात सदन को बताई। Maharashtra की इन दो जिलों में केंद्र सरकार का 8000 टन अनाज गोदामों में रखा गया था, उसमें से 7949 टन अनाज सड़ गया। इसके मायने ये है कि 8000 टन अनाज में से मात्र 51 टन अनाज सुरक्षित रहा। सरकार ने यह भी माना कि एक वर्ष में 27 करोड़ का अनाज ट्रांसपोर्टेशन में खराब हुआ। खबर के पीछे की खबर यह है, सरकारी गोदामों में अनाज सड़ना ये पहली बार नहीं हुआ है, यह हर साल निरंतर होता आ रहा है। सवाल यह है कि 8000 टन अनाज जिन गोदामों में रखा गया था उनमें मात्र 50 टन के आसपास अनाज सुरक्षित रहा। इसका मतलब उस गोदामों की हालत क्या होगी। यदि वो गोदाम भंडारण के लिए सुरक्षित नहीं थे तो फिर सरकार ने वहाँ भंडारण क्यों किया, और यदि गोदाम भंडारण के लिए ठीक थे तो फिर अनाज सड़ा कैसे? इसके पीछे भ्रष्टाचार की एक बड़ी श्रृंखला है। जो अधिकारी ये भंडारण की व्यवस्था करते हैं वो अच्छे अनाज को सड़ा हुआ बोल के बेचते हैं। कुछ मार्केट में चला जाता है, कुछ आटा मिलों में चला जाता है, और उसका जो गैप है पैसे का वो उनका प्रॉफिट होता है, जो नीचे से लेकर ऊपर तक सब में बांटा जाता है। इसलिए ये अनाज सड़ने की खबरें लगातार हर साल निरंतर बनी रहती है, लेकिन आज तक किसी भी अधिकारी पे कोई भी कार्रवाई हुई हो ऐसा एक भी उदाहरण सामने नहीं आता। क्या हमारे देश में भ्रष्टाचार का कीड़ा इतनी बुरी तरह से लग चुका है सिस्टम को कि एक तरफ तो लोग अनाज के लिए तरस रहे हैं, उसी अमरावती के पास परतवाड़ा एक जगह है जहां कुपोषण से बच्चे मर रहे हैं और हजारों टन अनाज सड़ा बोल के मार्केट में बेचा जा रहा है। यह है खबर के पीछे की खबर। देखते रहिए Dhobi Ghaat.